Hi friends, मैं निकिता। आज मैं आपको ये flower बनाना बताऊंगी और ये पत्तियां बनाना बताऊंगी कि कैसे इसे अलग से crochet से बनाकर Sweater पे लगाते हैं। इसमें सबसे पहले बीच के पोर्शन से इसे शुरू करते हैं flower को। पहले एक फंदा लेकर उसे crochet से 5 चेन बनाएंगे, 3, 4 और ये 5 चेन बनाने के बाद बिना फंदा लिए सबसे पहले वाले चेन में उसे बांधकर गोल कर लेते हैं और बिना फंदा लिए इसे एक एक लौंग इसके अंदर बनाते जाएंगे और बनाकर पूरे को भर लेंगे, जैसा मैं दिखा रही हूँ। थोड़ा सा धागा जो मेरा बाहर निकला हुआ था उसे काटेंगे नहीं, अंदर ही डालकर उसे भी बुनाई के अंदर लेकर बुनते जाएंगे। इसे अंदाज से ही भरते हैं कि मेरी ये सर्कल बिना फंदे लिए लौंग से बुनकर भर लेना है। ये पूरी भरकर लास्ट में इसे बांध लेते हैं ताकि ये गोल हो जाए। ये पूरी गोल बन गई। उसके बाद फंदों को काट लेते हैं और उसे बंद कर लेते हैं फंदे के अंदर से निकाल कर। ये मेरी गोल सर्कल बन गई, जो नीचे फूल में मैंने रेड कलर से बनाई है, इसमें येलो से बनाई हूँ। इस फंदे को एक दो बार crochet से निकाल लेते हैं ताकि ये पक्की हो जाए और फिर इसे काट लीजिए। अब फूलों की पंखुड़ियाँ बनाऊंगी। इसमें मैंने टोटल 6 पंखुड़ियाँ बनाई हैं। ऑरेंज कलर से बना रही हूँ पंखुड़ी। फंदे को बांध लेते हैं पहले crochet की मदद से ताकि ये खुले ना, मजबूत हो जाए।
इस बचे हुए फंदे को अंदर की ओर कर लें ताकि बुनाई के अंदर में ये चली जाए और फिनिशिंग आए। 3 चेन लेंगे। 3 चेन लेने के बाद यहाँ पे डबल फंदे को लेते हैं। देखिए कैसे मैंने डबल फंदे को लिया है ताकि लॉन्ग लंबी हो मेरी। फिर एक लॉन्ग लेकर उसे बंद कर लेंगे। फिर से डबल चेन लेते हैं, डबल फंदे को लेंगे और दूसरी लॉन्ग बनाएंगे। फिर 3 चेन लेते हैं। 2 लॉन्ग बनाने के बाद 3 चेन लेंगे और उसे उसी में डालकर बांध लेते हैं। तो ये गोल सी एक पंखुड़ी हो गई। फिर से एक चेन लेकर एक चेन के बाद यहाँ पर इसे बांध लेते हैं ताकि दो पंखुड़ी के बीच में कुछ दूरी हो जाए। और फिर से 3 चेन लेंगे, डबल फंदे को लेकर एक लॉन्ग बनाते हैं। एक लॉन्ग में देखिए 2 बार इसे बंद करते हैं। फिर से 2 फंदों को लेकर दूसरा लॉन्ग, लास्ट में 3 चेन लेकर उसे बांध लेंगे ताकि दोनों ओर से मेरी गोल शेप आ जाए पत्तियों की। फिर से एक चेन लेकर एक चेन के बाद बांध लेंगे। ऐसा करके मुझे 6 पंखुड़ियों को बनाना है। सभी पंखुड़ियाँ एक जैसी ही बनेंगी। ऐसे और बहुत से फ्लावर्स बनते हैं जो मैं अपनी अगली वीडियो में भी बनाकर आप लोगों को बताती रहूँगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी दबाएं ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। मैं हमेशा नई नई डिज़ाइंस की वीडियो अपलोड करती रहती हूँ। आप Shilpy Garments के नाम से मेरे ब्लॉग पर भी विज़िट कर सकते हैं, जहाँ पे मेरे रिटन पैटर्न्स हैं। ये देखिए सारी पंखुड़ियाँ बिल्कुल एक जैसी बना रही हूँ। 5 पंखुड़ियाँ।
और ये लास्ट वाली छठी, इसमें भी वैसे ही 3 चेन लेकर, चेन लेने से थोड़ी ऊंची बनती है पंखुड़ी। फिर 2 फंदे लेकर 2 चेन बना लेंगे। बिल्कुल पहली वाली पंखुड़ी की तरह ये भी बन गई। और फिर यहाँ पे इसे काट लेते हैं फंदे को, या फंदे अगर आपको इसी में चेन लगाना हो इसी कलर से, जैसे इसमें मैंने ग्रीन लगाई है लेकिन इसमें मैं इसी से आपको बनाकर बता दे रही हूँ, तो यहाँ पर आप चेन बना लें। ये पत्तियों के नीचे चेन कैसे बनाएंगे वो मैं बनाकर बता रही हूँ। लगभग 16 से 17 चेन बना लेते हैं। इसे आप चाहें तो अलग कलर में भी बना लें, जैसे मैंने इसमें ग्रीन कलर से बनाई है, लेकिन आपको बता रही हूँ सेम कलर से ही। टोटल मैंने 16 से 17 चेन के बीच इसे बना ली हूँ। ये आपके ऊपर भी निर्भर करती है आप कितनी लंबी डंडी बनाना चाह रही हैं। नाप कर उतनी चेन ले लें और नीचे से फंदे को कट करके उसे घटा लें ताकि ये खुले ना। ये flower तैयार है डंडी के साथ। अब मैं आपको इसकी पत्ती बताती हूँ। अब मैं आपको पत्तियाँ बनाकर बताती हूँ। इस flower में मैंने 2 पत्तियाँ लगाई हैं, दोनों बिल्कुल एक जैसी ही बनी हैं, सिर्फ एक को इधर और दूसरे को उधर से मैंने सिल दिया है। पत्तियाँ बनाने के लिए मैंने क्रोशिया का यूज़ किया है। एक फंदा लेकर के 6 चेन बनाते हैं।
ये 6 चेन बनाने के बाद बिना फंदा लिए हर चेन में एक एक लौंग बनाएंगे। ये ध्यान रखिएगा कि लौंग को बिना फंदे लिए बनाना है ताकि छोटी छोटी लौंग बने, क्योंकि पत्तियां मुझे ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, छोटी पत्तियां बनानी है। ये सारे चेन में लौंग को बना देते हैं। ये लास्ट वाले में थोड़ी मुश्किल होती है क्योंकि पहला फंदा थोड़ा टाइट होता है, इसलिए उसमें crochet को डालने में थोड़ी कठिनाई होती है। देखिए ये लास्ट वाले फंदे में भी लौंग को बना ली हूँ। अब दूसरी तरफ से उसे बनाना शुरू की हूँ। चेन के एक तरफ से बनाकर दूसरी तरफ से भी बिना फंदा लिए हाफ लौंग से हर चेन में उसे भर लेंगे। ये बिल्कुल ऊपर तक भर लेते हैं, दूसरी तरफ से भी, और फिर घुमाते हुए फिर से उधर हाफ लौंग लेंगे। हर लौंग के अंदर एक लौंग फिर से बनाना है। फंदे को फिर से नहीं लेंगे, छोटे छोटे लौंग ही बनाएंगे। बस यहाँ पर ध्यान देना है कि यहाँ पर नीचे लौंग बनाने के बाद इसे फिर से गोल घुमाकर उधर नहीं बनाएंगे, वापस इसे मुड़ाकर इस तरफ से ही शुरू करके बनाना है, नहीं तो पत्ती बिल्कुल गोल बन जाएगी। इसलिए उसी तरफ से फिर से लौंग को भरना है। देखिए मैंने घुमाकर उसी तरफ से लौंग को भरना शुरू की हूँ।
उधर से फिर इस बार घुमाते हुए नीचे की ओर ले आएंगे, लौंग को भरते हुए। हर लौंग में एक लौंग बिना फंदे लिए हुए बस इसे नीचे तक ले आकर फिनिश कर देना है। ये देखिए पत्ती की शेप आ गई। पत्तियां बहुत तरह की बनती हैं। ये पत्ती जो मैंने बनाई है इसमें ऊपर गोल शेप है। अब इसे आप flower के एक तरफ इसे सुई धागे की मदद से सील दें और आपको जितनी भी पत्तियां बनानी हो सेम ऐसी पत्तियां अलग से बनाकर रख लें और उसे आप टाँक सकती हैं। जैसे इस flower में मैंने सिर्फ दो पत्तियां बनाई हैं, इसमें एक मैं बनाकर आपको बता दी हूँ। ऐसी ही पत्तियां आप और बनाकर दूसरी ओर भी टाँक सकती हैं। ये flower तैयार है। flower के साथ मैं उसकी डंडी भी बनाई हूँ और साथ में ये पत्ती भी बनाकर आपको बताई हूँ। इस तरह से आप जितनी भी पत्ती चाहें बनाकर डंडी में लगा सकती हैं। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। धन्यवाद।